नमस्कार, स्वाधत आप सबका आप के अपने मसाला किचिन में आज आप बनाएंगे कि ऐसे पेड़े जो के मंदिरों के बाहर हमें दिखते हैं एक धीर सा उंचा सा मतलब लगा रहता है इसे बन बाई बन पेड़े यह छोटे-छोटे पेड़े वाइट इखने में भी बहुत सुंदर लगते हैं और टेस भी अच्छा लगता है हाला कि उसे भोग लगाया जाता है तो कहते हैं बगवान को भोग लगाने के बाद उसका टेस्स वैसे ही बढ़ जाता है पर पता नहीं क्यों, उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है तो वैसा ही हम बनाने चाहरे हैं और मैंने भी किसी मंदिर वालों से ही मिली जो अक्सर ये पेड़े बनाते हैं मंदिर के बाहर वैसे तो ये पेड़े मिल्क पाउडर से भी बनते हैं अच्छा ही चीजों से बनते हैं, हम मिल्क पाउडर से भी आपको जरूर बनाना सिखाएंगे लेकिन आज जो बनाएंगे वह वाक्यी जो खोय से ही बनते हैं जो मंदिर के बाहर मिलते हैं वैसा ही हम बनाने चाहरे हैं और इस में इंग्रीडियेंस बहुत कम लगेंगे लेकिन बनेंगे बहुत टेस्टी सबसे पले हमें क्या करना है हमने जैसे 250 ग्राम मावा लीया है हमें मावा लिया है ये बहुत ही जरूरी स्टेप है अगर बहुत ताजा कोया है बिल्कुल गीला गीला लग रहा है तब आप बने ही ना करें लेकिन जब हम कभी फ्रिज में रखते हैं एकात घंटे के लिए या एक दिन के लिए तो इस तरीके से मावा जो है थोड़ा सा ड्राय हो जाता है तो आपको इस तरीके से ग्रेट करता है खोय को हमने ग्रेट कर लिया है और जितना खोया है उतना ही हमें शुगर डालनी है कोई भी टाइप का पैन ले सकते हैं उसमें हम डालेंगे चीनी और क्यूंकि चीनी हमारी मोटी है तो मैं एक से तेबल स्पून डाल रहे हूं पानी अगर चीनी पतली होती है तो बिल्कुल जर्वत नहीं है इसमें पानी जाला की यह चीनी देखो थोड़ा सा मेल्ट होना शुरू हो गई है क्योंकि इसमें पानी डाला था मैंने अब इसमें खोया डाल देते हैं और इन दोनों को एक साथ पकाएंगे चीनी में खोया गुलता चला जा रहा है और बिल्कुल आपको मीडियम फ्लेम मीडियम से भी और कम रखनी है जिससे बिल्कुल खोय पर आँच नहीं आनी चाहिए स्रफ चीनी गुलनी है यह देखिए इतना स्लो होने के बाद भी यह बबल्स उठ रहे हैं मतला भी उबल रहा है और चीनी बिल्कुल भी दिख रही है कि इसमें मेल्ट हो चुकी है बस आप स्रफ दो मिनिट इसे पकाना है जब से बबल्स उठना शुरू हुए बस दो मिनिट मैंने पकाया बिल्कुल मुझे कलर चेंज नहीं करना है और इसे गैस बंद कर दिया और इसे हम थोड़ा हिलाते रहेंगे जैसे ऐसा नहों कि गरम कड़ाई है और पड़ा जरूर बनेगा यह देखिए चार से पांच मिनिक हुए है तोड़ासा हमने लगा है और दिरे दिरे एक गाड़ा होगा और आप यह देखिए ख़एंगे काफी सारे पांटिकल्सम्रिकंट अलके ह इन सबको हमें घोटना होगा तब इसका कलर भी और ज्यादा सफे प्रेद होगा और चीनी भी सुखेगी इससे जितना सुखाएंगी उतना अच्छा होगा तो अब ये नॉमल हो गया है लेकिन अभी इससे अच्छे से सुखाना है ये देखिए ये काफी ठीक हो गया है अब हम इसे एक थाली में निकाल लेते हैं और करीब करीब एक घंटा कम टाइम हुआ है और ये इस कंडिशन में आगया मैंने फैन के नीचे से रग दिया था अभी ये जो काम कर रहे हूं कि कढ़ाई में भी कर सकते थे ऐसे थाली में भी अब इसको हमें थोड़ा सा ऐसे मसल ना होगा इसे हमने मसल लिया है बहुत अच्छे से अब इससे तो अब हम इसमें चाहें तो थोड़ा सा या तो इलाइची पाउडर डाल सकते हैं या फिर दो या तीन ड्रॉप्स आप केवड़ा एसेंस डाल सकते हो बस और ये भी नहीं डालेंगे तो कोई इस्यू नहीं आख अब ये बहुत सॉफ्ट है लेकिन इजीली बन पा रहे हैं ये देखिए कुछ पेड़े तो हमने ऐसे बनाया अब कहीं कहीं मंदरों में आपको ऐसे भी मलते हैं ऐसे लिया और ऐसे अंगूठे से हलका सा दबाया और इसमें कुछ ऐसा ड्राइफ्रूट रखा ड्राइफ्रूट नहीं भी रखेंगे लेकिन ये ऐसे अंगूठा लगाओ नीचे होते हैं तो हम कुछ ऐसे भी पेड़े बना लेते हैं ये लेखिए मंदिर में जिस तरीक इसे पेड़े मिलते हैं वो तो ये होते हैं ये इस टाइप के भी मिलते हैं लेकिन पिस्ते लगे हुए नहीं मिलते हैं ये हम घर में कभ बिल्कुल white ही पेड़े रहें और कुछ भी बिना कुछ मिलाएं और easily और वो one week तक है अराम से इतने soft रहेंगे आपको फ्रिज में रखने की कोई जूरत नहीं है और आपको ये मिशनल को ठंडा करने के लिए भी आपको फ्रिज में नहीं रखना है इसे बहले दो गंटे लग शेयर करें इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें